नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में।
आज मैं लेके आई हूँ मूली के अचार की रेसिपी फ्रेंड, जो कि काफ़ी हेल्दी और टेस्टी होता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और आज इसे हम बिना विनेगर या फिर बिना प्रिजर्वेटिव के बनाएंगे, फिर भी साल भर रख के आराम से खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही चटपटी सी रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक के जी मूली ले लिया है। इसके छिलकों को मैंने हटा लिया है और अच्छे से पानी से धो के साफ़ कर लिया है। अब इसे हम टुकड़ों में काट के तैयार कर लेते हैं। तो आप चाहें तो इसको गोल गोल स्लाइस में भी काट के इसके अचार बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको लंबे टुकड़ों में काट के रेडी कर लेती हूँ। तो मूली का जो अचार है फ्रेंड्स, अक्सर लोग नहीं खाना चाहते हैं कि उसमें से स्मेल आती है, लेकिन आज मैं जो टिप्स और ट्रिक्स दूंगी उससे आप इस अचार को बनाएंगे तो ना ही इसमें से स्मेल आएगी और ना ही ये कभी ख़राब होगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना प्लीज़ बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो इस तरह से मैंने लंबे टुकड़ों में काट लिया है। इसको बहुत मोटा या फिर पतला नहीं काटेंगे। यदि बहुत मोटा काट लेंगे तो उसको पकने में यानी कि गलने में ज़्यादा टाइम लगेगा और बहुत ही पतला कर देंगे तो वो आपस में घुल जाएगी। तो ये देखिए मूली को मैंने काट के यहाँ पर रेडी कर लिया है। अब इसे हम डायरेक्ट यदि अचार बनाते हैं तो मूली में बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो जब भी हम इसमें मसाले या तेल डालेंगे तो वो अपना पानी छोड़ेगा मूली और मसालों में और तेल में मिक्स हो जाएगा, जो कि खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगा। तो उसके लिए क्या करेंगे ना, एक बर्तन में मूली को ले लेंगे और दो छोटे चम्मच नमक मैंने ले लिया है। यहाँ स्वाद अनुसार नमक लेना ज़रूरी नहीं है, थोड़ा कम या ज़्यादा भी आप ले सकते हैं। फिर मूली और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम छोड़ देंगे कम से कम चार से पाँच घंटा के लिए। इससे क्या होगा ना कि मूली से सारा पानी अपने आप ही रिलीज हो जाएगा, नमक वो एब्जॉर्ब कर लेगा और पानी रिलीज कर देगा। तो मैंने तो इसको पूरी रात ही छोड़ दिया था। तो पूरी रात के बाद देखिए कि ये मूली जो है श्रिंक होके थोड़ा कम हो गया क्वांटिटी में और पानी बहुत ज़्यादा यहाँ पे जमा हो गया, यानी कि मूली में से जो भी पानी था वो सारा निकल चुका है। तो इस पानी को हम हटा लेंगे। इससे क्या होगा कि मूली से पानी तो निकल ही गया, उसमें जो एक स्मेल होता है जो कि अक्सर लोगों को पसंद नहीं आता है, वो स्मेल भी इसमें से निकल जाता है। तो यहाँ देखिए पानी को अच्छे से हमने निकाल लिया है। अब इसे हमें धूप में सुखाना है, लेकिन उससे पहले आप इसमें चाहे तो गाजर, दूसरी सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे हरी मिर्च ले रही हूँ। मूली के साथ हरी मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो इसे ज़रूर डालें। ये मिर्ची बहुत तीखी है इसलिए मैंने सिर्फ आठ से दस ली है, आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब इसे धूप में हम लोग सुखा लेंगे दो से तीन घंटे के लिए, और बहुत तेज़ धूप है तो दो से तीन घंटे के लिए, और थोड़ा कम धूप है तो आप इसे तीन चार घंटे भी रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं सुखाएंगे। यदि बहुत ज़्यादा मूली सूख गई तो वो चूही हो जाएगी, यानी कि गलेगी नहीं जल्दी से। इसलिए हल्का सा बस ऊपर से वो ड्राई हो जाए, उसका जो पानी है बस वो सूख जाए ऊपर से, बस उतना ही हमें इसे धूप में रखना है। तो मूली तो हमारी तैयार है फ्रेंड्स अचार बनने के लिए। अब इसके लिए मसाला बना लेते हैं। तो एक कढ़ाई या पैन में दो बड़े चम्मच सरसों के दाने ले लेंगे, दो छोटे चम्मच साबुत जीरा लेंगे, एक छोटा चम्मच सौंफ लेंगे, एक छोटा चम्मच यहाँ पे मेथी दाना और एक छोटा चम्मच काली मिर्च लेंगे। इन मसालों को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मसालों को थोड़ा सा भून लेने से इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है, इसलिए मसालों को हमेशा ड्राई रोस्ट करने के बाद ही अचार के लिए यूज करें।
अब यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करेंगे, कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे, बस इसमें से हल्की सी खुशबू आने लगे, बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और यहाँ पे सबसे लास्ट में डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। यदि आपके पास साबुत धनिया है तो सारे मसालों के साथ आप शुरू में धनिया को भी रोस्ट कर सकते हैं इनके साथ, बट मेरे पास नहीं था तो मैंने पाउडर यूज किया है। तो सबसे लास्ट में डाला है। काफ़ी कढ़ाई जो अभी गर्म है तो इसी में ये धनिया पाउडर भी थोड़ी सी रोस्ट हो जाएगी। मसाले यहाँ पे रेडी है, ठंडा करके उसको दरदरा पीस लेंगे। यहाँ पे एक तड़का पैन लेंगे और इसमें तेल गरम करेंगे। तो यहाँ पे सरसों तेल मैं ले रही हूँ दो सौ एम एल। अचार में सरसों तेल का ही यूज करते हैं और तेल को हम गरम करके लेंगे। उससे क्या है कि अचार को पकाने में ज़्यादा हमें टाइम नहीं लगेगा, धूप में बहुत ज़्यादा दिन नहीं छोड़ना पड़ेगा। तो तेल जब अच्छे से धुआंधार गर्म हो जाए फिर फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा करने के बाद ही अचार के लिए यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मूली हमारी रेडी है, मसाला भी रेडी है। तो जो हमने मसाला दरदरा पीसा है उसको हम लोग इसमें ऐड कर लेते हैं सबसे पहले। और लगभग एक से डेढ़ बड़े चम्मच मसाला यहाँ पे बच रहा है तो उसको किसी भी जार में भर के हम लोग रख सकते हैं और किसी भी सब्जी का किसी भी अचार में उसको हम लोग रीयूज कर सकते हैं। उसके बाद एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लेंगे काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आता है अचार में। और दो से तीन छोटा चम्मच लेंगे आमचूर पाउडर, इससे खटास आता है इस अचार में और चटपटा सा टेस्ट आता है। नमक ले लेंगे दो छोटा चम्मच, तो नमक हमने पहले भी ऐड किया है तो ध्यान रखेंगे। और आधा छोटा चम्मच हींग लेंगे जो कि डाइजेशन के लिए बहुत सही होता है। और यहाँ पे लेंगे साथ ही एक बड़ा चम्मच मिक्स मसाला जो कि होममेड मसाला है, इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इससे अचार का टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाता है और नहीं हो तो स्किप कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच मंगरेला यानी कलौंजी लेंगे, आधा छोटा चम्मच अजवाइन लेंगे और जो हमने तेल गरम करके रखा था उसको ठंडा करने के बाद इसमें हम लोग ऐड करेंगे। तो आधा तेल हमने अभी डाला है, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद फिर बाकी तेल भी इसमें डाल देंगे। तो किसी भी अचार में बहुत ज़्यादा मसाला तेल या फिर बहुत कम नहीं रखना पड़ता है, इसको थोड़ा अच्छे से बैलेंस करना होता है। तो वो जो मैंने मसाला बचा लिया उसको यदि ऐड कर देते तो मेरे हिसाब से वो ज़्यादा हो जाता है, इसलिए मैंने उसको रख दिया है। किसी भी अचार में उसको हम लोग रीयूज कर लेंगे। यहाँ पे सारा तेल हमने डाल दिया है और अच्छे से अचार में मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो हाथों से भी मिक्स कर लें। अचार, नमक, सारे मसाले हैं तो हर मूली के पीसेस में अच्छे से लग जाना चाहिए। खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अचार का कलर बहुत ही अच्छा आया है। किसी भी अचार में थोड़ी सी नमक और मिर्ची जो होती है ना, टेस्ट से ऊपर डालना चाहिए, क्योंकि अचार को हम लोग प्लेन तो खाते नहीं हैं, पराठे या फिर चावल के साथ ही खाते हैं, तो थोड़ा सा नमक और मिर्ची ज़्यादा रहता है ना तो मज़ा आता है। ये देखिए अचार का कलर कितना शानदार आया है। तो ये अचार बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम लोग जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो आप कांच का जार ले सकते हैं, प्लास्टिक का ले सकते हैं, बस वो साफ़ होना चाहिए, सूखा होना चाहिए। मैंने भी यहाँ पे प्लास्टिक का जार लिया है और जार को धोने के बाद अच्छे से धूप में रख दें, अच्छे से सुखाने के बाद ही अचार को डालें, पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अचार को बस दिक्कत है तो पानी से और किसी चीज़ से नहीं। और देखिए यहाँ पे हमने विनेगर कुछ भी ऐड नहीं किया है, फिर भी ये अचार आप सालों भर रख के खाएंगे, कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। इस अचार को हमें धूप में रखना है सात से आठ दिन के लिए ढक्कन बंद करके, और सात से आठ दिन के बाद ये अचार बिल्कुल खाने लायक हो जाएगा फ्रेंड्स। और मैं दो से तीन दिन के बाद आपको दिखा रही हूँ, अचार का कलर हल्का सा चेंज होने लगा है। और ये देखिए कलर कितना अच्छा आया है यहाँ पे, मिर्ची और जो हल्दी है परफेक्ट कलर है इस अचार का। लेकिन जैसे जैसे ये धूप में पकेगा हल्का सा कलर चेंज हो जाता है। और हर दो तीन दिन में इस तरह से अचार को मिक्स कर लेंगे, हिला देंगे, तेल और मसाले जो हैं एक बार ऊपर नीचे कर लेंगे। उससे क्या होता है कि चारों तरफ के जो तेल मसाले हैं या फिर मूली है वो अच्छे से पक जाती है। तो ये अचार की रेसिपी जो है फ्रेंड्स, अचार हमारा बिल्कुल रेडी है, आ, सात से आठ दिन के बाद खाने के लिए रेडी हो जाएगी। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो इस तरह की रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की आसान और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you for watching my all videos.